नमस्कार मैं हूँ एड़ोकेट जीतिंदर दलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दाली गलैड आज की वीडियो में बात करेंगे आपके सवालों के उपर मेरे से बहुत सारे वाटसप के मादिम से सवाल पूछे जा रहे हैं कि सर हमने एफायर दर्ज करा दी है हमने दहेज के एफायर दर्ज करा दी है या कोई अन्य एफायर हमने दर्ज करा दी है उसके बाद पुलिस जो है अन्य पार्टी को अरेस्ट नहीं कर सकती है तो हम ऐसी सिच्वेशन में क्या कर सकते हैं कि पुलिस जो है दोसी पार्टी को अरेस्ट करें उनके खिलाफ का करें और क्याकानूनी प्रिकर्विया हम इस चीज के लिए अपना सकते हैं तो चलिए इसी टॉपिक पर वीडियो को शुरू करते हैं इसके पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और और मेरे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दूसरे तो लोगों तक शेयर करे ताकि उनको ये वीडियो मिल सके और उनके काम आ सके तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं देखिए सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा मेरे पास सवाल आ रहे हैं कि सर मैंने दहिज की कंप्लेंट दर्ज करा दी है और उसके बाद जो पुलिस है द 408 में A यानि दहेज की कंप्लेंट के बारे में है तो अगर दहेज की कंप्लेंट के बारे में है तो दहेज की कंप्लेंट में पुलिस जो है अरेस्ट करती है और वहीं पर पुलिस उनको बेल दे देती है इस बात कि आपको नौलिज नहीं होती है कि वो पुलिस ने उनको या नहीं तो आपको ये लगता है कि पुलिस ने उनको NHC किया है क्योंकि 408 में A के cage में पुलिस को यह power है कि वह दोशी को अपने मादम से ही जमानत नहीं देती है जब उसको जमानत मिल गई है तो जमानत के बाद जब पुलिस investigation अपनी पूरी कर लेगी तो वो उनको चलान के साथ कोर्ट में पेश कर देगी और जब वो चलान के साथ पेश करेगी तो ऐसी कंडिशन में आपको पता चलेगा क्योंकि आपको भी गवाई के लिए सम्मन आएगा लेकिन इस प्रोसेडिंग के बीच में आपको पता नहीं लगता है कि पुलिस ने उनको कोई किसी भी परकार से अरेस्ट किया है या उनको जमानत दी है या नहीं लेकिन फिर भी अगर आप पतारा करना चाहते हैं तो ऐसी कंडिशन में आप अपनी F.I.R. के साथ स्टेटस रिपोस उस पर्टिकुलर केस की मंगवा सकते है जिसमें आपको पता चल जाएगा कि पुलिस ने उनको औरेस्ट किया है नहीं किया है कोई जमानत दी है या नहीं दी है अगर पुलिस ने जमानत दे भी दी है उसके बाद भी अगर आपको धमकिया दे रहे हैं या आपके साथ किसी परकार के अनति गटना गटित कर रहे हैं गटित करने की धमकी दे रहे हैं तो फिर से एक complaint आप पुलिस में उनके गेश दे सकते हैं इसके अलावा अगर बात करूं कोई अन्ना एफायर की कोई अन्ना एफायर हुई है और जिसमें आपने एफायर दे दी है या complaint आपने दी थी उसके बाद काफे समय बाद एफायर भी दर्ज हो गई है लेकिन जो दोसी पार्टी है उनको पुलिस ने अरेस्ट नहीं किया है तो क्या करें तो देखी ऐसी कंडिशन में अगर आपने कोई हिनियस कराइं के अगर कोई पेचिदा मुद्दा है और उसमें आपने एफायर दर्ज कराई है और पुलिस उनको अरेस्ट नहीं कर रही है दस दिन हो गए हैं पंदरा दिन हो गए हैं वो आपके सामने ही घुम रहे हैं तो ऐसी कंडिशन में सबसे पहले तो आपको वहां के एसपी साब को आप लिकित में आपको सिकायत देनी चाहिए कि मैंने एक एफायर दर्ज कराई थी जिसकी एफायर नंबर ये है ये संख्या है और इस डेट को एफायर दर्ज हुई थी उसके बाद भी उस दोसी पक्स क तो नहीं अरेस्ट किया जा रहा है उनके दोबारा हमें धंकिया दी रहा है या जो आपके साथ हो घटना घटित करने की कोशिश कर रहे है उसका आप विवरन दे अरेस्पी साब को आप लेखें उसके बाद भी अगर आपकी कंप्लेंड पर कोई कारवाई नहीं हो रही है तो फिर आपको वकिल साब के पास जाना है और वकिल साब के पास जाकर आपको अपने उस पर्टिकुलर एफायर की स्टेटस रिपोर्ट के लिए एप्लिकेशन कोट में लगाएं फिर कोट उनसे विवरन मांगेगा कि आपको इस केस में अभी तक पुलिस ने क्या किया है पुलिस फिर उस status report में जवाब देगी कि उन्होंने arrest किया है नहीं किया है और case में उन्होंने अब तक क्या proceeding की है अगर कुछ ऐसी condition में उन्होंने कुछ नहीं किया है तो court के मादम से आप उसी समय application मूब कराकर उनको direction भी दिला सकते हैं इस मादम से उस case में कारवाई हो लेंगे इसके बावजूद अगर दूसरी पार्टी ने किसी परकार की कोई अगरिम जमानत लगाई है इनी दुरान या किसी परकार की कोई बेल लगाई है तो उसमें भी आप अपने वकिल साब भेज़ कर उस बेल application को डिसमिस करा सकते हैं और डिसमिस कराने के बाद उसका SP को आप लिखें कि इनकी बेल application भी खारिज हो गई है जिसके बाद भी पुलीस जो है जान बूजगर इनको रेस्ट नहीं कर रही है कर प्या करके इनको रेस्ट कराए जाएं नहीं तो हमारी जान माल को खतरा हो सकता है इस परकार application देकर और कोर्ट में application लगा कर अपनी case मे affair जो दर्जाब के हुई है आपकी complaint में उसमें आप दोसी गन को arrest करवा सकते हैं उमीद करता हूँ कि आपको आपके सवाल का जवाब मिला होगा अगर आपके भी ऐसे सवाल है या कोई सुजाव है तो आप दियो है WhatsApp नंबर पर हमें message कर सकते हैं हमारे team जल से जल्द आपको reply करने की कोशिश करेगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हैं तो किरपया इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share करें ताकि और लोगों के ये वीडियो काम आ सकें और किसी की जिन्दगी हम बचा सकें जैहिन जैभारत